Hello guys, welcome to abroad jobs. आज हम लोग बात करने वाले हैं एक नई कंट्री के बारे में। हम लोग ने फ़िलहाल बहुत सारी कंट्री के बारे में ऑलरेडी जान लिया है कि वहाँ पे कैसे जॉब्स निकलती हैं, कैसे हम लोग को उन कंट्रीज़ में अप्लाई करना है, जैसे कि Malta, UK, Australia, Canada, Croatia. हमने इन सारी कंट्रीज़ में बहुत सारे जॉब्स के बारे में जाना है और कैसे अप्लाई करना है ये भी जान लिया है। गाइज आज मैं आपको एक नई कंट्री के बारे में बताने वाली हूँ, वो है फिनलैंड। गाइज आज हम लोग बात करने वाले हैं फिनलैंड के जॉब्स के बारे में। फिनलैंड एक ऐसी कंट्री है जो कि सेनेगन जोन में आती है और यहाँ पर आपको बहुत सारी जॉब्स अवेलेबल मिलेंगी गाइज, और फिनलैंड यूरोप के अंडर में ही आती है। गाइज अगर आपका भी सपना है यूरोप के किसी कंट्री में जाकर के काम करने का, तो क्यों ना पहले ऐसी कंट्री से स्टार्ट किया जाए जहाँ पर बिल्कुल ही कॉम्पिटिशन कम हो, जहाँ पर कोई कॉम्पिटिशन ही ना हो। क्यों ना हम लोग यहाँ से स्टार्ट करें, फिर जाकर के आपको किसी बड़ी कंट्री में जाना है यूरोप की तो वहाँ तक आप लोग जा सकते हैं। लेकिन आप लोग पहले ट्राई कर रहे हैं माल्टा जैसी कंट्री में, और वहाँ पर आप लोग जानते ही हैं कि कितना ज़्यादा कंपटीशन है, वहाँ पर बहुत सारे लोग जॉब के लिए अप्लाई करते हैं, तो वहाँ पर इतना ज़्यादा कंपटीशन बढ़ गया है गाइस। जैसे कनाडा हो गया, अगर आप बाहर की कंट्रीज़ की भी बात कर लें तो ये सब बहुत ज़्यादा ही कंपटीशन वाली कंट्रीज़ है जहाँ पर आए दिन जॉब के लिए ढेर सारा अप्लाई होते रहता है। लेकिन गाइज अगर आपका सपना है यूरोप की कंट्री में जाकर के काम करने का, तो पहले क्यों ना फिनलैंड से स्टार्ट किया जाए जहाँ पर बिल्कुल कॉम्पिटिशन नहीं है। पहले हम लोग यहाँ जॉब के लिए ट्राई करते हैं, अगर हम लोग यहाँ पे सेलेक्ट हो जाते हैं तो आप पहले सेनेगन जोन में एंटर कर जाएंगे, तो सेनेगन जोन के अंडर में जितनी भी कंट्री आती है उन सारी कंट्री में आप आराम से फिर मूव कर सकते हैं। तो गाइज इसीलिए आज मैं आपको बताने वाली हूँ फिनलैंड के जॉब्स के बारे में। गाइज अगर आपको फिनलैंड में जॉब के लिए अप्लाई करना है तो वहाँ पर आपको क्लीनर की, कैशियर की, रूम अटेंडेंट की, आपको हाउस कीपिंग की, ये सारी जॉब्स अवेलेबल मिलने वाली हैं। आपको रेस्टोरेंट से रिलेटेड जॉब्स मिल जाएंगी गाइज, आपको बहुत सारी जॉब्स मिलेंगी। जब मैं आपको वेबसाइट पर लेकर के जाऊंगी तो वहां से पूरा प्रोसेस दिखा दूंगी कैसे आप जॉब के लिए सर्च कर सकते हैं और उन जॉब्स में कैसे अप्लाई कर सकते हैं और क्या-क्या प्रोसेस है, मैं पूरी इन्फॉर्मेशन आपको वेबसाइट पर ले जा करके दिखा दूँ। अगर आप इस कंट्री में जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो चलिए मैं आपको अपने लैपटॉप स्क्रीन पर लेकर के जाती हूँ और पूरा प्रोसेस दिखाती हूँ कि कैसे आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए मेरे लैपटॉप स्क्रीन पे।
गाइस जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि अभी हम लोग कंपस ग्रुप के ऑफिशियल वेबसाइट पेज पर हैं। मैं आज आपको डायरेक्टली करियर पेज पर लेकर के आई हूं, जहां से आप फिनलैंड के जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। गाइस जैसा कि देख सकते हैं अभी ये पेज इंग्लिश में आपको दिख रहा है, लेकिन आपको सबसे पहले ये फिनिश में दिखेगा। मैंने यहाँ से इंग्लिश में इसको ट्रांसलेट कर लिया है, तो आप भी पहले कर लीजिएगा। फिर नीचे की तरफ स्क्रॉल करिएगा तो आपको इस कंपस ग्रुप के बारे में जानकारी मिलेगी, देखने के लिए मिलेगा। फिर नीचे सबसे नीचे में अगर आप स्क्रॉल करके जाइएगा तो फिर आपको ओपन जॉब्स देखने के लिए मिलेंगे। देख सकते हैं नीचे की तरफ कि आपको यहाँ पर शेफ़ की जॉब देखने के लिए मिल रही है, कुक की जॉब देखने के लिए मिल रही है। आपको थोड़ा सा डिफरेंट लगेगा थोड़ा नाम यहाँ पर, लेकिन आप जब क्लिक करेगा तो आपको पता चलेगा कि हाँ ये जॉब किस चीज़ के लिए, जैसे कि रेस्टोरेंट मैनेजर की है, शेफ़ की जॉब है, नीचे आपको मैनेजर की जॉब मिल रही है, क्लीनर्स की जॉब मिल रही है और नीचे की तरफ स्क्रॉल करते जाइएगा तो आपको समझ में आने लगेगा कि एक्चुअली ये जॉब्स किस चीज़ से रिलेटेड है। शेफ़ की जॉब है, कैशियर की जॉब है। अब मैं आपको एक जॉब के लिए अप्लाई करके दिखाती हूँ। जैसे कि सपोज़ अगर आपको इनमें से किसी भी जॉब के लिए अप्लाई करना है रेस्टोरेंट मैनेजर के लिए, तो रीड मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर प्लेस भी बताया जा रहा है। फिर रेस्टोरेंट मैनेजर की जॉब है हेलसिंकी में, आपको ये जॉब मिलेगी गाइज। नीचे की तरफ स्क्रॉल करते जाइए तो आप ये सारी इन्फॉर्मेशन के बारे में पढ़ सकते हैं कि आपको रेस्टोरेंट मैनेजर के लिए क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होनी चाहिए, आपके पास क्या स्किल्स होनी चाहिए। फिर इस छोटे से एप्लीकेशन फॉर्म को हम लोग को फिल कर लेना है। First name, last name fill करते हुए यहाँ पे आपसे सिस्टम एंड अदर स्किल्स पूछे जा रही हैं। ये सारी चीज़ों को आप सेलेक्ट कर लीजिए। सैलरी, डिज़ायर्ड पोजीशन पूछा जा रहा है और फिर कब आप स्टार्ट कर सकते हैं इस काम को, ये सारे क्वेश्चंस का आंसर कर दीजिए। उसके बाद आपसे ऐड फाइल बोला जा रहा है। ऐड फाइल करने के बाद यहाँ पर apply apply for this position कर दीजिए। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, आप आराम से यहाँ पर जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और भी यहाँ पर जॉब्स अवेलेबल हैं, जैसे वेटर की जॉब हो गई। फिर से हम लोग को रीड मोर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद डायरेक्टली हम लोग मेन पेज पे आ जाएंगे। फिर यहाँ से ये रिक्वायर मतलब कि रिक्वायरमेंट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को देखते हुए आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म को भरना है। यहाँ पे education भी पूछा जा रहा है, प्रीवियस Experience पूछा जा रहा है और ये सारे चीज़ आप इंग्लिश कौन सा स्किल्स है आपके पास, इंग्लिश, फिनिश और जो भी ऑप्शंस है उनको सेलेक्ट करते हुए अप्लाई फॉर दिस पोजीशन करके आप यहाँ पर जितनी भी जॉब्स अवेलेबल हैं उन सारे जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं गाइज। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, जल्दी से अप्लाई करना स्टार्ट कर दीजिए।
तो गाइज जैसा कि आपने देखा कि कितना सिंपल प्रोसेस है, बस आपको इस वेबसाइट पर जाना है और वहाँ पर जॉब के लिए सर्च करना है। आपने देखा कि आपको हर टाइप की जॉब्स वहाँ पर देखने के लिए मिल रही थी, आप उन सारे जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं आराम से। मैंने आपको पूरा प्रोसेस भी बता दिया कि कैसे आपको सीवी और cover letter अपना सेंड करते हुए यहाँ पर जॉब के लिए अप्लाई करना है। तो गाइज अगर आपको भी फिनलैंड में जा करके काम करना है तो जल्दी से अपना यूरोपास का सीवी और cover letter बना के तैयार कर लीजिए और इन जॉब्स में अप्लाई करना स्टार्ट कर दीजिए गाइज, क्योंकि अगर आपका सच में यूरोप जा करके काम करने का सपना है तो क्यों ना ऐसी कंट्री से स्टार्ट किया जाए जहां पर कोई भी कंपटीशन नहीं है। तो गाइज जल्दी से यहां पर जॉब के लिए अप्लाई करना स्टार्ट कर दीजिए। और अगर आपको हमारी ये यूजफुल इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। गाइज अब हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then see you, tata.